आपने पालक की बहुत सारी रेसिपीज़ ट्राई की होगी, पर एक बार lahasuni palak बनाकर देखिए, बहुत ही मज़ेदार डिश है और इसके ऊपर जो लहसुन का तड़का लगाया जाता है वो इसे कम्प्लीटली डिफरेंट बनाता है। बच्चे तो क्या, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें geetanjali's classic cuisine को, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट के लिए।
lahasuni palak बनाने के लिए लगभग 250 ग्राम पालक लेना है आपको। पहले अच्छे से धो लें और इसके डंठल का भी हम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बढ़िया से पहले पालक को धो लें, उसके बाद हमें इसे ब्लांच करना है। तो पानी को गर्म होने दें, बॉइलिंग पॉइंट पे आने दें। उसके बाद सारा पालक हमें इसमें ऐड करना है और मीडियम फ्लेम पे हमें दो से तीन मिनट तक इसे कुक करना है। तो पालक को बहुत ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं, बस दो से तीन मिनट। और दो से तीन मिनट के बाद हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो फ्लेम को बंद कीजिए और इसे निकाल करके एकदम चिल्ड पानी में इमीडिएटली डाल देना है। पानी में आप आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। ब्लांच करने से पत्तियों का कलर बिल्कुल हरा रहता है और इसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू भी बनी रहती है। तो इसे ब्लांच करके हम यूज़ करेंगे ताकि इसका कलर हरा का हरा रहे। देखिए इसका कलर कितना शानदार है। अब इसे बाहर निकाल लेंगे ठंडे पानी से। ठंडा होने के बाद हम इसे बाहर निकाल लेंगे और थोड़ा सा पानी स्क्वीज़ कर लेंगे और इसे ट्रांसफ़र कर लें एक प्लेट में। और अब क्या करना है, पालक को दो भागों में हम डिवाइड करेंगे। देखिए आधे भाग को हमें ग्राइंड करना है और आधे भाग को हम चॉप कर लेंगे, बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो पहले हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो जब भी पालक की कोई रेसिपी बनानी हो, जैसे पालक पनीर वगैरह बनाना हो, तो पालक को ब्लांच करके यूज़ करें, इससे इसका कलर बहुत ही बढ़िया आता है। मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे और बाकी बचे हुए पालक को चॉप कर लेंगे बिल्कुल बारीक बारीक इस तरह से। ये जो रेसिपी बनने वाली है ना, बहुत अमेजिंग टेस्ट होता है। पालक के साथ लहसुन का कॉम्बिनेशन बहुत ही गजब का लगता है और उसे आप चपाती और राइस दोनों के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो इसे हमने चॉप कर लिया है और अब क्या करना है, एक पैन में हम डालेंगे एक चम्मच घी। घी का यूज़ करें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
आधा चम्मच जीरा डालें और आधा चम्मच क्रश किया हुआ धनिया डालें। उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इसे ग्राइंड करके यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे अब इसे हम फ्राई करेंगे। कोशिश करें कि ये रेसिपी आप घी में ही बनाएं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब डालेंगे हरी मिर्च। मैं दो हरी मिर्च डाल रही हूँ। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा हरी मिर्च डालें। और अब डालना है एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। इस रेसिपी में मैं लाल मिर्च का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि हमें रेसिपी को बिल्कुल हरा रखना है। लाल मिर्च डालने से कलर ख़राब हो जाता है, तो कोशिश करें कि आप इसमें हरी मिर्च का ही यूज़ करें। और अब डालेंगे एक चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसे भी हमें मिक्स कर लेना है। और इस रेसिपी की बहुत ही ज़रूरी ingredients वो है बेसन। एक चम्मच भर के बेसन डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इस वक्त फ्लेम को लो कर दें और बेसन की अच्छी से भुनाई करनी है हमें। बेसन से पालक को बॉडी मिलेगी और एक थिकनेस भी मिलेगी। अभी आपको ये ड्राई लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे हम बेसन की भुनाई करेंगे ऑयल इसमें से सेपरेट होने लगेगा। और बेसन अच्छे से भुन गया है, इसमें से एक खुशबू भी आ रही है। तो अब हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ पालक और उसे भी हमें अच्छे से फ्राई करना है। इस वक्त फ्लेम को मैंने लो पे रखा है और पालक को बढ़िया से आप फ्राई करें। एक दो मिनट इसे अच्छे से फ्राई करना है और अगर आपको ये ड्राई लग रहा है तो दो से तीन चम्मच पानी डाल सकते हैं। और अब मैं इसमें डालूँगी एक चॉप किया हुआ टमाटर। वैसे बहुत लोग पालक के साथ टमाटर नहीं डालते हैं, पर मुझे पसंद है तो मैं एक टमाटर डाल रही हूँ। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और अब डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। मिक्स कर लें इसे और अच्छे से टमाटर और सारी चीज़ों को पकने दें। मैंने दो चम्मच पानी इसमें डाला था बाद में, क्योंकि ये काफ़ी ड्राई लग रही थी। और ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं और कंबाइंड भी हो गई हैं। अब बारी है इसमें ग्राइंड किया हुआ पालक डालने की। और आप देख सकते हैं इसका कलर कितना लाजवाब है, क्योंकि हमने इसे ब्लांच करके डाला है। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और पालक और सारी चीज़ों को दो से तीन मिनट तक हमें पकाना है। और ये देखिए मैंने इसे कवर नहीं किया है, बस बिना कवर किए इसे दो से तीन मिनट हमें कुक करना है। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो लगभग आधा कप पानी आपको डालना है इसमें। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है और सारी चीज़ों को कुक करना है दो से तीन मिनट तक बिना कवर किए।
और ये देखिए, बेसन डालने की वजह से सारी चीज़ें बहुत अच्छे से कंबाइन हो गई हैं। बेसन की जगह आप आटा भी डाल सकते हो, गेहूं का आटा, उससे भी वही रिज़ल्ट आता है जो बेसन से आता है। और ये देखिए, सारी चीज़ें अच्छे से कंबाइंड हो गई हैं और कुक भी हो गई हैं। अब हमें इसमें डालना है एक चम्मच garam masala powder और इसे भी हम मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हमें ज़्यादा देर तक इसे कुक नहीं करना है, बस एक से दो मिनट तक इसे कुक करें लो फ्लेम पे। तो बस इससे ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है। फ्लेम को अब बंद कीजिए और अब हम लगाएंगे इस पे एक अच्छा सा तड़का। आपने पालक की बहुत सारी रेसिपीज़ ट्राई की होगी, पर ये कम्प्लीटली डिफरेंट है। तो बस इससे गाढ़ा हमें नहीं करना है क्योंकि बाद में ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो चलिए अब हम लगाते हैं इस पे एक बढ़िया सा तड़का। तड़का पैन को गर्म करें और उसमें डालें एक चम्मच घी। आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं, पर ऑयल का इस्तेमाल मत करिएगा क्योंकि इसमें घी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच जीरा डालें और अब डालना है इसका की Ingredients, यानी ढेर सारा चॉप्ड किया हुआ लहसुन। लहसुन को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे थोड़ा लाल होने तक। और अब डालना है इसमें सूखी लाल मिर्च, साथ ही हम इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालें, बस आधा चम्मच डालना है। और अब फटाफट से हमें तड़का लगाना है। और ये जो तड़का है ना, इसे कम्प्लीटली डिफरेंट बनाता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर और अरोमा इससे निकल कर आता है। पालक और लहसुन का कॉम्बिनेशन बहुत ही मज़ेदार लगता है। इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और सबको बहुत पसंद आएगा। पालक वैसे भी बहुत ही हेल्दी होती है, इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होते हैं और ये सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। और साथ ही इस तरह की और भी मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब करें geetanjali's classic cuisine को, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट रेसिपी पे। Till then, thanks for watching and bye bye.